बीवी के सामने फूटा भांडा, राज सारा दिन अपने व्यवसाय में व्यस्त रहता था, रुकया कमाने के लिए आखीर मेहनत तो करनी ही होती है, वह अपनी बीवी से कहा करता था जिसे राज अक्सर समय नहीं दे पाता था और इसी वज़े से अक्सर वह शाम और देर अपने क्लाइंटों में उल्जा रहता था, राज के जन दिन पर उसकी बीवी ने उसे बढ़िया, सर्प्राइस पार्टी देने की सोची, बेचारा राज व्यवसायक दायत्वों के चलते मौज मस्ती का भी समय जो नहीं निकाल पाता था, राज पूछता ही रहा कि कहां च स्क्रिप्टीज डांस बार में उसके लिए पार्टी का आयोजन किया था, डांस बार में प्रवेश के समय ही दर्बान ने एक कढ़क सेल्यूट, भरपूर मुस्कान के साथ थूंका और बोला, हेलो मिस्टर राज, आज मिजास कैसे हैं आपके, उसकी बीवी थोड़ी चकि सी हुई, पर उसने सोचा कि क्लाइंटों के साथ कभी आय होंगे यहां, बार में ड्रेंट के बीच हलाकान होते उसके पती के पास एक बार बाला आई और अपनी बाहों को राज के गले में डाल कर बोली हाई हैंडसम, आज क्या बात है, मूम डुखडा है, जैसे तैसे रोने, रोने को थी, अचानक सुब किया लेते बाहर भागी, सामने स्टैंड पर जो टैक्सी दिखी उस पर सवार हुई और घर चलने को कहा, पीछे से राज भी दौडता हुआ आया और बगल में बैठ कर उसे समझाने का प्रयत्न करने लगा, परंतु उसकी बीवी का रोन रोकी नहीं रहा था, इतने में टैक्सी ड्राइवर बोला, ऐसा लगता है मिस्टर राज, आज आपका पाला किसी मूडी लड़की से पढ़ गया है